तो भाई सामान्य रूप से जो सामान्य जाति में जन्म लिया है उसको भी यह सुविधा मिलनी चाहिए। इसमें तो कुछ करना नहीं है, राज्य सरकार का न हर्रे लग रहा है न फिटकिरी लग रहा है कि सवर्णों के एक खास समूह के हालात लगातार उनके खराब होते जा रहे हैं।
बिहार विधानमंडल का बजट सत्र चल रहा है, उसमें जो है जदयू के एमएलसी हैं वो आवाज़ उठाए थे। आर्थिक रूप से जो पिछड़े हैं सवर्ण उनके लिए 10 परसेंट आरक्षण तो मिल गया है, लेकिन स्कॉलरशिप नहीं मिल रही है। जब इसी को लेकर के वो सवाल कर रहे थे तो बिहार के जो शिक्षा मंत्री हैं प्रोफेसर चंद्रशेखर, वो तो रामचरितमानस को लेकर के लगातार बयान तो देते रहते हैं, लेकिन जब ये मामला आया तो वो जो है मुखर हो गए, वो इस पर कुछ जवाब ही नहीं दिए। हम इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ अभी जदयू एमएलसी हैं, क्या कुछ कहिएगा जिस तरह से आपने जो है जब स्कॉलरशिप की स्कॉलरशिप की बात की तो वो कुछ बोले नहीं इस पर।
बिहार विधान परिषद में भी राजकीय संकल्प के माध्यम से हमने अनुरोध करने को कहा कि भाई राज्य सरकार केंद्र सरकार से अनुरोध करे कि आर्थिक रूप से जो पिछड़े लोग हैं, जिसमें सामान्य जाति के हिंदू और मुस्लिम समुदाय के लोग हैं, तो इन लोगों को जब केंद्र सरकार ने स्कॉलरशिप दे दिया तो समाज के अन्य तबके, चाहे वो दलित हो, पिछड़ा वर्ग हो, उनको ये सारी सुविधाएं मिलती हैं। तो भाई सामान्य रूप से जो सामान्य जाति में जन्म लिया है उसको भी यह सुविधा मिलनी चाहिए। लेकिन राज्य सरकार के माननीय शिक्षा मंत्री जी ने अब क्या समझे मैं नहीं समझ पाया, सदन भी नहीं समझ पाया हमारी समझ से। अध्यासीन सदस्य जो थे उन्होंने भी इस बात को कहा कि भाई आपको तो केवल अनुशंसा करना है, इसमें तो कुछ करना नहीं है। राज्य सरकार का न हर्रे लग रहा है न फिटकिरी लग रहा है, केंद्र सरकार के पाले में है कि आपने आरक्षण की सुविधा दे दिया तो उनको आर्थिक सहायता दीजिएगा ना पढ़ने के लिए, अगर नहीं दीजिएगा तो ये आरक्षण ही बेमानी माना जाएगा। तो ये अनुरोध करने के लिए कहा गया था, लेकिन अब माननीय शिक्षा मंत्री जी की जो जानकारी है उन्होंने दूसरे मुद्दे उठाने की विसंगति, मैंने कहा विसंगति क्या होगा इससे? भाई बंदोपाध्याय कमीशन की रिपोर्ट कहती है, सवर्ण आयोग की रिपोर्ट कहती है बिहार में कि सवर्णों के एक खास समूह के हालात लगातार उनके खराब होते जा रहे हैं। तो माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी तो पहले राजनेता हैं भाई जिन्होंने सवर्ण आयोग बनाया और यह तय किया कि जो कल्याणकारी योजनाएं हैं सबसे आच्छादित करेंगे वो, वो उस गरीब समुदाय को। राजनीतिक विरोध मेरा लोग करते रहे, लेकिन सच यही है। तो ऐसी स्थिति में केंद्र सरकार से अनुरोध करना था, केंद्र सरकार के पाले में सब कुछ था, लेकिन अब माननीय शिक्षा मंत्री जी की मनोभावना क्या है वो जाने, लेकिन हमने जो उठाया है वो संवैधानिक हक है, वह न्याय वह न्यायपालिका का मुहर लगा हुआ आरक्षण है, उस पर मिल सुविधा मिलनी चाहिए, इससे किसी को ऐतराज होना सही नहीं।
आखिर उन्हें दिक्कत क्यों हुई जो है सर, केंद्र सरकार से मांग करनी है तो उस पर दिक्कत क्यों आई?
अब वही जाने ना भाई, हम, हम अब वो क्या उन, उनकी समझ है वो जाने, लेकिन मैं यह समझता हूं कि राज्य सरकार ने तो बगैर दुराग्रह के काम किया है बिहार के अंदर में, माननीय मुख्यमंत्री जी ने। तो ऐसी स्थिति में राज्य सरकार अनुशंसा करे, यह अपेक्षा तो हर व्यक्ति का होगा।
एक तरफ जहां आप जो है आर्थिक रूप से जो पिछड़े हैं सवर्ण, उनकी जो है मांग कर रहे हैं स्कॉलरशिप की, दूसरी तरफ जो लोजपा, राष्ट्रीय लोजपा के हैं सांसद प्रिंस पासवान, वो कह रहे हैं एस सी एस टी का जो स्कॉलरशिप मिलता था बिहार में पोस्ट मैट्रिक वाला, वो समाप्त कर दिया गया है।
नहीं, अब वो वो सदन के अंदर सूचना दी गई है, उसकी राशि स्वीकृत हो गई है।
2016 से बोले अब तक मिल ही नहीं रहे।
नहीं, वो वो स्वीकृत हो गई, उसके राशि का आवंटन भी हो गया। इस संबंध में माननीय मंत्री ने विधान परिषद में वर्षवार उसकी सूची दे दी है।
कह ये रहे थे कि लगातार तो स्वीकृति मिलती है लेकिन स्कॉलरशिप मिल नहीं पाता एस सी एस टी।
नहीं नहीं, अरे भाई अभी तो स्वीकृति जब आवंटन हुआ तो मिल जाएगा। कुछ परेशानी आई थी, उस परेशानी का निजात राज्य सरकार ने खुद कर लिया।
तो आप सुन रहे थे, हमारे साथ थे जदयू एमएलसी, जिन्होंने साफ तौर पे कहा है कि जिस तरह से हम जो है आवाज़ उठाए तो दिक्कत क्या है उन्हें। वहीं पे S C S T scholarship को लेकर के उन्होंने कहा है कि राशि की स्वीकृति हो चुकी है और जल्द ही S C S T scholarship अब मिलने लगेगी। तो फिलहाल इस खबर में इतना ही। कमलेश कुमार, deswanews, patna.
सिर्फ खबर दिखाना deswanews का मकसद नहीं, deswanews की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।